Mahindra KUV100 ये गाड़ी इंडिया में वापस से कम बैक करने वाली है। अगर आप लोग KUV100 purchase करने का मूड बना सकते हैं तो ये वीडियो आप लोग ज़रूर देखना, क्योंकि mahindra kuv100 काफ़ी सारे नए नए चेंजेस के साथ इंडिया में कम बैक करने वाली है, जिसमें कि आपको गाड़ी के इंजन से लेकर स्पेक्स तक का चेंजेस मिलेगा। साथ ही लुक वाइज भी ये गाड़ी काफ़ी डिफरेंट हो जाएगी। जो भाई kuv100 आएगी ना, इसका जो इंजन है वो आपको 1.2 लीटर का देखने को मिलेगा, जो कि ये इंजन आपको पेट्रोल के साथ मिलेगा, कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा डीजल का। और इंजन जो है वो आपको थ्री सिलेंडर मिलेगा, आने के चांसेस हैं फोर सिलेंडर के। और इसकी जो पावर है ना वो इंक्रीज़ हो जाएगी। गाड़ी आपको लगभग देगी अब 90 एचपी तक का मैक्स पावर, और जो टॉर्क है वो आपको लगभग 120 एनएम के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा। और ये गाड़ी आपको फ्रंट व्हील ड्राइव के साथ मिलेगी। गाड़ी में आपको BS6 compliant phase two OBD2 वाला इंजन देखने को मिल जाएगा। Mileage जो है ये गाड़ी आपको लगभग देगी 18 से 20 का, स्पीड आपको देगी 145 से 150 का। और उम्मीद है कि आपको इस गाड़ी में सीएनजी देखने को मिल जाए। और भाई हो सकता है भाई कि महिंद्रा वाले पहली बार अपनी इस गाड़ी में सीएनजी का ऑप्शन launch करें, जो कि भाई काफ़ी अच्छी खबर रहेगी। और तब जो है इसका जो Mileage है वो आपको 25 के आसपास तक का तो मिलेगा ही, 28 भी आपको ये गाड़ी Mileage दे सकती है। बाकी भाई जो गाड़ी की ओवरऑल लंबाई है ना वो आपको तीन हज़ार छः सौ पचहत्तर एम तक देखने मिल जाएगी। भाई जो चौड़ाई है वो आपको मिलेगी सत्रह सौ पंद्रह एम एम की, हाइट आपको मिल जाएगी सोलह सौ पचपन एम एम की, व्हील बेस आपको मिलेगा दो हज़ार तीन सौ पचासी एम एम का, और इसका जो वज़न है वो आपको लगभग मिलेगा बारह सौ के जी के आसपास तक का। गाड़ी में भाई आप लोग पाँच लोग को बैठा सकते हो। एयर बैग तीन मिलेंगे, एक आगे मिलेगा, एक बाई मिलेगा पिलियन के साइड और एक मिलेगा side air bag. Fuel tank आपको लगभग मिलेगा चालीस लीटर के आसपास तक का। और इस गाड़ी में अब आपको मिल जाएगा फ्रंट और रियर दोनों में डिस्क, लेकिन भाई जो पीछे का डिस्क है वो सिर्फ और सिर्फ टॉप वेरिएंट में launch किया जाएगा। गाड़ी में आपको ABS, EBD, hill assist, traction control ये सारे फीचर वगैरह देखने को मिल जाएंगे। बाकी यार भाई kuv100 में आपको जो टायर की प्रोफाइल है वो काफ़ी ज़्यादा वाइड मिलती थी पहले से। इसमें आपको टायर मिलेगा एक सौ पचासी साठ आर पंद्रह का, जो कि ये टायर आपको ट्यूबलेस मिलेंगे और ये टायर्स रेडियल रहेंगे। बाकी यार भाई कंपनी वाले इस गाड़ी में आपको अलॉय व्हील भी देंगे, स्टील व्हील भी देंगे, और ये अलॉय व्हील्स आपको डायमंड कट के साथ मिलेगा, जो कि मैट ब्लैक और सिल्वर Colour के रहने वाले हैं। इसका भाई जो है स्पीकर वो आपको छः इंच के साथ मिलेगा। डुबल बाई मिल जाएंगे डोर हैंडल्स, साथ ही भाई इसमें आपको मिल जाएगा बोतल होल्डर सभी डोर्स में।
और इसके भाई जो लुक्स है ना बाहर से, मतलब एक्सटीरियर, वो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा चेंज। इस गाड़ी में भाई आपको मिलेगा बिल्कुल ही रीडिज़ाइन ए टू जेड नया बम्पर, जिस पे कि आपको नई शेप की एलईडी की हेडलाइट मिलेगी। साथ ही आपको नया शेप का एलईडी का डीआरएल भी मिल जाएगा। मिड में आपको मिलेगा महिंद्रा का थ्री में लोगो, जो कि न्यू वाला लोगो रहेगा भाई, ओल्ड वाला लोगो अब नहीं आएगा। और इसका जो भाई प्राइस है ना स्टार्टिंग, वो आपको मान के चलो स्टार्टिंग मिलेगा सात लाख रुपए से, और भाई जो टॉप वेरिएंट है वो जाएगा साढ़े आठ लाख रुपए तक का। और उम्मीद है कि भाई ये गाड़ी आपको आने वाले पाँच से छः महीने के बीच में देखने को मिल जाए। और भाई महिंद्रा वाले इस गाड़ी में आपको सनरूफ वगैरह भी प्रोवाइड करा सकते हैं। और भाई माने तो इसमें आपको जो है ईवी का भी वेरिएंट मिल सकता है, जो कि भाई काफ़ी सस्ता रहेगा। जो भाई फोर डबल ओ आई उसका वेरिएंट काफ़ी महंगा था, कंपनी ने डिस्काउंट भी दे रखा है, लेकिन उसकी सेल फिगर अच्छी नहीं है। लेकिन भाई K U V one double O काफ़ी अच्छे रेट में आएगी, तो आप चाहो तो इन दोनों ही कारों का वेट कर सकते हो। तो भाई जो वीडियो है लाइक करना मत भूलना। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।